हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे लॉर्ड डलहौजी के बारे में। लॉर्ड डलहौजी, जिनका पूरा नाम जेम्स एंड्रू ब्राउन रामसे था, एक ब्रिटिश प्रशासक और औपनिवेशिक गवर्नर थे, जिन्होंने 1848 से 1856 तक भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्य किया। उनका जन्म 22 अप्रैल 1812 को मिडलोथियन, स्कॉटलैंड में हुआ था और उनकी मृत्यु हो गई थी 19 दिसंबर 1860 को हैम कॉमन, लंदन, इंग्लैंड में। Dalhousie British East India Company में एक प्रमुख व्यक्ति थे और उन्होंने भारत में ब्रिटिश शासन के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। गवर्नर जनरल के रूप में अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने विभिन्न प्रशासनिक, सामाजिक और आर्थिक सुधारों को लागू किया जिसका भारत पर स्थायी प्रभाव पड़ा। डलहौजी द्वारा पेश किए गए सबसे महत्वपूर्ण सुधारों में से एक हड़प का सिद्धांत था। इस नीति के तहत कोई भी भारतीय शासक जो बिना पुरुष उत्तराधिकारी के मर गया, उसके क्षेत्र को अंग्रेजों द्वारा कब्जा कर लिया जाएगा। यह नीति विवादास्पद थी और झांसी, सतारा और नागपुर सहित कई रियासतों के विलय का कारण बनी। डलहौजी ने भारत में आधुनिकीकरण और विकास की नीति भी पेश की। उन्होंने रेलवे, टेलीग्राफ और सिंचाई प्रणाली जैसी बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में भारी निवेश किया। गंगा नहर का निर्माण, जिसने उत्तर भारत में लाखों हेक्टेयर भूमि की सिंचाई की, उनकी सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धियों में से एक थी। डलहौजी ब्रिटिश भारत की सीमाओं के विस्तार के लिए भी जिम्मेदार था। उन्होंने दूसरा एंग्लो सिख युद्ध शुरू किया, जिसके परिणामस्वरूप पंजाब का विलय हुआ और इसके क्षेत्रों को ब्रिटिश भारत में शामिल किया गया। उसने अवध राज्य और सिंध के क्षेत्र पर भी कब्जा कर लिया। अपने कार्यकाल के दौरान डलहौजी ने विश्वविद्यालयों की स्थापना और आधुनिक शिक्षा की शुरुआत जैसे कई शैक्षिक सुधारों को लागू किया। उन्होंने स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी की भी शुरुआत की। डलहौजी की नीतियां बिना विवाद के नहीं थीं। कई भारतीयों ने उन्हें ब्रिटिश साम्राज्यवाद के प्रतीक के रूप में देखा और उनकी नीतियों का विरोध किया। भारतीय राज्यों का विलय और व्यपगत के सिद्धांत की नीति विशेष रूप से अलोकप्रिय थी। उनकी नीतियों ने व्यापक आर्थिक और सामाजिक व्यवधान भी पैदा किया, जिसने भारत में ब्रिटिश विरोधी भावना को और बढ़ावा दिया। अंत में लॉर्ड डलहौजी ब्रिटिश औपनिवेशिक इतिहास में एक महत्वपूर्ण व्यक्ति थे और उन्होंने भारत में ब्रिटिश शासन के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जबकि उनकी नीतियों का भारत के विकास पर स्थायी प्रभाव पड़ा, वे अत्यधिक विवादास्पद भी थीं और आज भी उन पर बहस जारी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। हेलो दोस्तों।